इसी बीच जयपुर से खबर, जहां पर जेके लोन अस्पताल में आग लग गई। जेके लोन अस्पताल में प्री फैब्रिक वार्ड में यह अचानक आग लगी है और शॉर्ट सर्किट के चलते बताया जा रहा है कि हादसा हुआ है। एसी में धमाके के साथ वार्ड में धुआं ही धुआं हुआ और हादसे के समय हालांकि वार्ड में तीस से चालीस बच्चे भर्ती थे। गनीमत ये रही कि कोई जनहानि नहीं हुई है। बड़ा हादसा ऐसे में टला है। सूचना पर दमकल पहुंची तुरंत और आग पर काबू पाया गया। जेके लोन अस्पताल प्रशासन ने अब राहत की सांस ली जब आग पर काबू पाया गया। बड़ा हादसा होने से टला है। बताया जा रहा है कि फैब्रिक वार्ड में यह आग लगी, जहां पर तीस से चालीस बच्चे वहां पर एडमिट थे। शॉर्ट सर्किट के चलते बताया जा रहा है आग लगी है। एसी में धमाके के साथ वार्ड में पूरी तरीके से धुआं फैला और चालीस से बच्चे थे उस वक्त, लेकिन गनीमत ये रही कि कोई भी जनहानि नहीं हुई। बड़ा हादसा ऐसे में टला है। अब सूचना दी गई दमकल को, तुरंत दमकल की गाड़ी मौके पर पहुंची, आग पर काबू पाया गया। और सहयोगी दिनेश तिवारी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हैं। दिनेश, आखिर किस वजह से ये आग लगी और फिलहाल वहां पर क्या हालात हैं?
हाँ बिल्कुल, देखिए हादसा जो है, आग जो लगी है वो शॉर्ट सर्किट के लगना बताया गया है। हालांकि फिलहाल जो हॉस्पिटल प्रशासन है वो पूरे मामले की जांच कर रहा है, लेकिन प्रथम दृष्टया जो मामला निकल के सामने आ रहा है वो यही है कि वो एसी में शॉर्ट सर्किट हुआ और अचानक जिसकी वजह से एक बड़ा धमाका एसी के अंदर हुआ और उस धमाके की वजह से पूरा जो है वो एसी जल गई और उस वजह से पूरे वार्ड में धुआं ही धुआं हो गया और एसी में आग लग गई। एसी के साथ साथ वो आग फैलने लगी तो अस्पताल अस्पताल प्रशासन हरकत में आया और तुरंत दमकल को बुलाया और स्टाफ ने और दमकल ने मिलकर आग पे काबू पाया। और अस्पताल का जो प्री फैब्रिक वार्ड है उस वार्ड की ये घटना है। इसमें कैंसर पीड़ित लगभग तीस से चालीस बच्चे इस वार्ड में भर्ती थे, लेकिन अस्पताल प्रशासन की सूझबूझ से तुरंत आग पे पाल, काबू पा लिया गया और दमकल की सहायता से आग को पूरी तरह बुझाकर जो अस्पताल प्रशासन ने राहत की सांस ली।
जी ठीक है, ठीक है दिनेश, शुक्रिया आपका जानकारी के लिए।
जी।
तो देखिए, बड़ा हादसा टला है, गनीमत ये रही है कि कोई जनहानि नहीं हुई है, समय रहते आग पर काबू पा लिया गया। दो हज़ार चौबीस चुनाव को लेकर आज दिल्ली से बेंगलुरु तक सियासी हलचल है। कर्नाटक की राजधानी में छब्बीस विपक्षी दल एकजुट है, तो वहीं देश की राजधानी में एन डी ए की अड़तीस पार्टियां जुटेंगी। विपक्ष का एजेंडा मोदी को हराने का ब्लूप्रिंट तैयार।